तो फर्स्ट हमारा दिया हुआ है है अस्ट हमारा क्या है एज युट्धुल इससे बैलेंस करने के इप्लेंगे हैं चितने भी एटम हैं सब को separately लिख लेंगे पहले क्लिकल है pulis що उसको फिर हमाले पास चैसे ये कैल के लिखेंगे स्थो ये फिर हեղा पास है एदर नारी तरी लग चीजन तो यहाँ पर क्या है ओक्सिजन का मतलब आक्सिजन कितना ही यह भी क्या है है यहाँ था एक साथ लिख लेंगे अब ही ओक्सिजन किअ यहाँ बीच में प्लस है तो प्लस लगाएंगे यहाँ पर कितना है jan से तू है क्योंकि यहां पर होल टवाज से तो यहां पर क्या हो जाएगा टू टूटल है डोजन मना कितना हो जाएगा ठरी वुजएगा ऊलराइट वहाइट अब इधर भी आप लिख लेंगे ए नो 3 सेम ऐसे ही लिखेंगे जैसे इस साड़ लिखेंगे फिर क्या C A and हमारे प्रास क्या है oxygen अल्राइट अब आफ क्या करेंगे hydrogen कितना है यहां पे 2 इस साड़ में कोई hydrogen यहां पे 2 है तो आप लिखेंगे 2 नो 3 यहां पे कितना है whole twice का मतलब 2 बार है तो यहां भी 2 हो गया, calcium कितना है, 1 है, and oxygen कितना है, only 1 oxygen यहां पर है, ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, NO3 को balance कर लेज़े, यहां पर NO3 2 है, यहां पर 1 है, तो अगर इसके आगे आप लगा दे 2, तो NO3 भी 2 हो जाएगा, hydrogen भी 2 हो जाएगा, यहां भी 2 से multiply हो जाएग तो यहां पर आपका क्या हो गया, 1 का 2 से multiply 2, और यहां पर 2 2 क्या हो गया, 4 हो गया, ठीक है, अब देखे, NO3 इस साइड भी 2 है, इस साइड भी 2 है, तो यह हमारा क्या हो गया, balance हो गया, ठीक, अब देखे, calcium 1 है, calcium 1 है, balance है, किसको balance करना आपको, hydrogen and oxygen, ठीक है, इधर भी hydrogen oxygen को balance करना है, इधर hydrogen कितना है, 4, इधर कितना है, 2, तो अगर आप H2O के आगे लगा दे, 2, तो 2 2 जा कितना हो गया, 4, 2 का 2 से multiply हो गया, 4, and यह जो oxygen है, यह भी तो 2 हो गया, पहले कितना था, 1, फिर 2 से multiply हो कितना हो गया, 2, तो देखे, hydrogen इधर भी 4 है, इधर भी 4 है, तो balance हो ग